मुझे एक चीज़ बहुत ज़्यादा कंफ्यूज कर रही है, वो ये है फ्रेंड्स कि जब मैं थर्ड राउंड की काउंसलिंग के बाद जो सीट मैट्रिक्स, मतलब कि फ्रेंड्स जो UP Deled के ऑफिशियल साइट है ना, वहाँ पर सीट वैकेंट एंड अलॉटेड के रिगार्डिंग जो है ना एक इन्फॉर्मेशन दिया गया है। मतलब कि फ्रेंड्स कौन से कॉलेज में कौन से डाइट में कितनी सीट जो है वो अलॉट हो चुकी है, मतलब कि भर चुका है, एंड कितनी सीटें जो है ना अभी भी खाली है। जब फ्रेंड्स मैं आज मतलब कि 29 सितंबर, यहाँ पर आप टाइम भी देख सकते हैं 29 सितंबर, मतलब कि थर्ड राउंड की काउंसलिंग स्टार्ट होने के बाद मैं जब चेक कर रहा हूँ यहाँ पे, तो फ्रेंड्स यहाँ पर जब आप देखते हैं तो इस आगरा की जो गवर्नमेंट डाइट है फ्रेंड्स, इसमें टोटल जो है 200 सीटें हैं, ठीक है। तो इसमें जो है थर्ड राउंड की काउंसलिंग के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो है ना 15 सीटें शो हो रही है। यहाँ पर देखिए मतलब कि 15 सीटें जो है खाली है। फ्रेंड्स कन्फ्यूजन यहाँ पर है कि मैं फ्रेंड्स थर्ड राउंड की काउंसलिंग से पहले यहाँ पर मैं आपको डेट भी दिखा दूंगा कि ये जो मैंने स्क्रीनशॉट लिया है ये फ्रेंड्स मैं 27 या 28 सितंबर को मैंने स्क्रीनशॉट लिया है। तो यहाँ पर जब आप देखेंगे फ्रेंड्स तो ये जो है ना सीटें यहाँ पर 46 खाली है, बट फ्रेंड्स अब हम चेक कर रहे हैं तो वहाँ पर जो है 15 सीटें खाली है थर्ड राउंड के बाद। पर बट फ्रेंड्स यहाँ थर्ड राउंड से पहले जो है वो 46 सीटें खाली थी। यहाँ पर जो है स्क्रीनशॉट का हम टाइमिंग भी देख लेते हैं। यहाँ पर आप टाइमिंग भी देख सकते हैं कि मैंने जो है 26 सितंबर को जो है मैंने इसका स्क्रीनशॉट लिया है, ठीक है। मतलब कि फ्रेंड्स मैंने सेकंड राउंड की काउंसलिंग में मैंने चेक किया था, ठीक है। तो 25 सितंबर से सेकंड राउंड की काउंसलिंग स्टार्ट हो गई थी चॉइस फिलिंग करना, बट मैंने 26 को चेक किया। तो यहाँ पर आप समझिए, बट फ्रेंड्स मुझे ना यहाँ पर समझ में नहीं आ रहा है कि जब फ्रेंड्स सेकंड राउंड की काउंसलिंग में मतलब कि गवर्नमेंट डाइट का ऑप्शन नहीं आया, तो फ्रेंड्स ऐसा तो है नहीं कि एक स्टूडेंट के मतलब कि कुछ स्टूडेंट के आईडी पे जो है ऑप्शन आएंगे और कुछ स्टूडेंट के आईडी पे जो है गवर्नमेंट डाइट के ऑप्शन नहीं आएंगे। जब फ्रेंड्स गवर्नमेंट डाइट का ऑप्शन नहीं आता है तो किसी स्टूडेंट के आईडी पे नहीं आना चाहिए, या आता है तो सभी स्टूडेंट के आईडी पे गवर्नमेंट डाइट का ऑप्शन आना चाहिए। तो फ्रेंड्स मुझे ये कन्फ्यूजन है कि जब मैं 26 सितंबर को चेक करता हूँ seat vacant and seat allotted, ये मैं आपको बता भी दूंगा कि किस प्रकार आपको चेक करना है, ठीक है, ईजिली अभी ही बता दूंगा। तो मुझे ये समझ में नहीं आता है कि जब फ्रेंड्स सेकंड राउंड की काउंसलिंग में चॉइस फिलिंग में गवर्नमेंट डाइट का ऑप्शन नहीं दिया जाता है, ठीक है, तो फिर फ्रेंड्स वो सीटें जो उसमें 46 शो हो रही थी, यहाँ पर देखिए जब फ्रेंड्स 46 सीटें शो हो रही थी तो सेकंड राउंड में 26 सितंबर को, तो थर्ड राउंड में जो है फ्रेंड्स आज 29 सितंबर को 15 सीटें क्यों शो हो रही है, जब फ्रेंड्स सेकंड राउंड में कोई ऑप्शन ही नहीं आया। एंड मैं कल भी चेक किया था तो कल भी फ्रेंड्स 15 के आसपास ही सीटें शो हो रही थी। तो जब फ्रेंड्स सेकंड राउंड में गवर्नमेंट डाइट फिल करने का ऑप्शन ही नहीं आया है तो वो सीटें फुल क्यों हो गई? सबसे मेन पॉइंट।
देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे मेन पॉइंट यही है, मैंने इसके रिगार्डिंग वीडियो भी बनाया है, उसमें भी आप सीट देख लेना, छियालीस सीटें खाली थी। तो फ्रेंड्स सबसे मेन पॉइंट यही है कि जब सेकंड राउंड में फ्रेंड्स गवर्नमेंट डाइट फिल करने का ऑप्शन ही नहीं आया है, ना ही थर्ड राउंड में आया है, मैंने कल भी चेक किया था। तो फ्रेंड्स ये सीटें फुल क्यों हो गई, छियालीस सीटें थी तो अब पंद्रह सीटें क्यों बची है, यहाँ पर आपको समझना है क्या कुछ मतलब कि गड़बड़ी हुआ है या कुछ हुआ है, तो इस चीज़ को समझना है आपको। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं, मैंने आपको टाइमिंग भी दिखा दिया है कि स्क्रीनशॉट जो है मैंने 26 सितंबर को लिया था सेकंड राउंड की काउंसलिंग स्टार्ट होने के बाद। तो फ्रेंड्स इसका मतलब अब ये निकलता है कि फ्रेंड्स कुछ स्टूडेंट के जो है आईडी लॉगिन करने पे चॉइस फिलिंग का ऑप्शन मतलब कि मिलता है, मतलब कि मिला है, और कुछ स्टूडेंट को मिल, कुछ स्टूडेंट को जो है चॉइस फिलिंग का ऑप्शन नहीं मिला है। ये आप समझ लीजिए, मतलब कि सेकंड राउंड में जो है फ्रेंड्स गवर्नमेंट डाइट फिल करने का कुछ स्टूडेंट को ऑप्शन दिया गया है तो बट कुछ स्टूडेंट को नहीं दिया गया है, क्योंकि फ्रेंड्स जब सीटें खाली रहती है सेकंड राउंड में छियालीस तो थर्ड राउंड में भी रहना चाहिए, क्योंकि जब वो सीटें फुल जब वो सीट सीट फिल करने का किसी के आईडी लॉगिन करने पे ऑप्शन आया ही नहीं है चॉइस फिलिंग में, तो वो सीटें भर कैसे गई। तो कहीं ना कहीं फ्रेंड्स ऑप्शन आया है कई स्टूडेंट के एंड कई स्टूडेंट के नहीं आया है। एंड फ्रेंड्स अगर आप इसे चेक करना चाहते हैं किस प्रकार मैंने चेक किया है, तो चलिए मैं बता देता हूं आपको। फ्रेंड्स मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग ये भी है कि थर्ड राउंड में जो है ऑप्शन नहीं आया है, थर्ड राउंड में भी नहीं आ रहे हैं बहुत सारे स्टूडेंट के। तो एक बार प्लीज़ फ्रेंड्स आप जो है ना मुझे चेक करके बताइए चॉइस फिलिंग में कि ऑप्शन आ रहा है या नहीं आ रहा है। वे स्टूडेंट बताएं जिनका जो है पहले राउंड में जो है पहले के राउंड में गवर्नमेंट या प्राइवेट डाइट अलॉट नहीं हुआ है, जिनको अलॉट नहीं हुआ है वो चेक करके बताइए, बट चेक आप भी कर सकते हैं जिनको अलॉट हो चुका है। देखिए फ्रेंड्स मैं आपको बता भी देता हूँ, UP Deled आपको सर्च करना है, ठीक है, ऑफिशियल साइट पे आ जाएंगे। उसके बाद जो है ना आपको स्क्रॉल डाउन करना है। जब आप स्क्रॉल डाउन करके सबसे नीचे में आते हैं तो एक बार जो है ना यहाँ पर आप चॉइस फिलिंग चेक कर लीजिए, क्या कोई फिर से आ रहा है ऑप्शन गवर्नमेंट डाइट का, फिर आप मुझे आप बताना, ठीक है। सबसे ज़्यादा सबसे नीचे आपको करना है, ठीक है, स्क्रॉल डाउन करते हुए। तो जब आप नीचे करेंगे तो यहाँ पर जो है ना seat allotment result, seat information, उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो है ना allotted and vacant seat. Friends फिर से आपको बता देता हूँ, UP Deled सर्च करना है क्योंकि बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं। उसके बाद जो है ना स्क्रॉल डाउन करना है, जल्दी से आप देख लीजिए। स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे जाना है। उसके बाद जो है ना सबसे नीचे पे एक ऑप्शन आएगा UP Deled एडमिशन पे सर्च, वो क्लिक करना है एंड व्यू पे भी क्लिक करना है आपको। जब आप क्लिक करेंगे उसके बाद स्क्रॉल डाउन करेंगे ना तो सबसे नीचे आ जाना है। उसके बाद उसके बाद यहाँ पर देखें आप, यहाँ पर जो है ना एक ऑप्शन आएगा अलॉटेड एंड वैकेंट, मतलब कि कितने अलॉट हो चुके हैं उस कॉलेज में सीट एंड कितने वैकेंट मतलब खाली है, ठीक है।
उसके बाद हम कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होता है। यहाँ पर जो है ना, यहाँ पर आपको क्लिक करना है D L Ed two thousand twenty one पे, UP Deled. उसके बाद जो है ना दो ऑप्शन मिलेगा। एक ऑप्शन तो मिलेगा इंस्टीट्यूट वाइज अलॉटेड कैंडिडेट, मतलब कि जो इंस्टीट्यूट जो है ना अलॉट हो चुका है, मतलब कि सीटें, उसका आप देखना चाहते हैं नीचे जो है ये, तो इस पर आपको क्लिक करना है क्योंकि आपको वेकेंट सीट चेक करना है, खाली सीट, कितनी सीटें खाली है। इस पर मैंने क्लिक कर लिया एंड यहाँ पर बहुत सारे कॉलेज के ऑप्शन आएंगे। इसमें तीन से चार गवर्नमेंट डाइट भी है, ठीक है। तो ऊपर वाला मैंने गवर्नमेंट डाइट आगरा वाला सिलेक्ट कर लिया एंड उसके बाद जो है मैं सबमिट पे क्लिक कर देना है। जो है फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने जो है चेक कर ली। इस प्रकार जो है आप चेक कर सकते हैं जब आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए सीटें शो हो रही है, ठीक है। अगर आप चेक करना चाहते हैं फ्रेंड्स कि कौन से इंस्टीट्यूट में मतलब कि सीटें अलॉट हो चुकी है, कितनी सीटें, तो यहाँ पर जो है आपको चेक करना होगा, कोई डाइट डाल दीजिए, ठीक है। आगरा वाला डाइट मैंने डाल दिया है एंड यहाँ पर जो है मैंने सबमिट कर दिया है। यहाँ पर आप जो है वो भी देख सकते हैं कि कितने कट ऑफ गई है कौन सी डाइट की, ठीक है। देखिए देखिए यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं कितने मार्क्स वालों का जो है यहाँ पर एडमिशन हो गया है। सबसे लास्ट में मैं आपको दिखाऊं तो जो है यहाँ पर 213 वाले स्टूडेंट का भी हो गया। ओहो।